फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सब? झूला तो पड़ गए हो अमियों की डार पे जी। सावन का महीना, पवन करे शोर। दोस्तों, रोमांचकारी गीत और मल्हार का मौसम और हरियाली तीज ऐसा त्योहार जब सबका दिल हिलोरे मारने लगता है और स्त्रियों के मेहंदी से रंगे लाल लाल हाथ, हरी हरी चूड़ियों के संग सुंदर लाल साड़ियाँ पहनकर महिलाएं जब सुहागने अपनी सखी सहेलियों के साथ मल्हार गाकर नृत्य करती है तो अद्भुत सा समा होता है। हरियाली तीज है 31 जुलाई, सावन का महीना, प्रेम और उत्साह का महीना और हरियाली तीज शुक्ल पक्ष की तृतीया को मनाया जाता है। श्रावण माह में कहते हैं कि माता पार्वती ने भगवान शिव को पाने के लिए तपस्या की थी और आज के दिन ही पार्वती को पत्नी रूप में भोलेनाथ ने स्वीकार किया था। और आज के दिन जो भी महिलाएं इस दिन को ऑब्जर्व करती है उनके सुहाग की उम्र लंबी होती है। छोटे-छोटे उपाय करने चाहिए ताकि आपके वंश को आगे बढ़ाती है। इसके बारे में शिवजी कहते हैं पार्वती माता से, हे पार्वती, बहुत समय पहले तुमने हिमालय पर मुझे वर के रूप में पाने के लिए घोर तप किया था। इस दौरान तुमने अन्न और जल त्याग कर सूखे पत्ते चबाकर दिन व्यतीत किया था, निरंतर तप किया और तुम्हारी स्थिति को देखकर तुम्हारे पिता बहुत दुखी नाराज थे। ऐसे में नारद जी तुम्हारे घर पधारे। जब तुम्हारे पिता ने आगमन का कारण पूछा तो नारद जी बोले, हे गिरिराज, मैं भगवान विष्णु के भेजने पर यहाँ आया हूँ। आपकी कन्या की घोर तपस्या से प्रसन्न होकर वो उससे विवाह करना चाहते थे। मैं आपकी राय जानना चाहता हूँ। नारद जी की बात सुनकर पर्वतराज अति प्रसन्नता के साथ बोले, हे नारद जी, यदि स्वयं भगवान विष्णु मेरी कन्या से विवाह करना चाहते हैं तो इससे बड़ी क्या बात हो सकती है। मैं इस विवाह के लिए तैयार हूँ। शिवजी पार्वती जी से कहते हैं, तुम्हारे पिता की स्वीकृति पाकर नारद जी विष्णु भगवान के पास गए और ये शुभ समाचार सुनाया। लेकिन जब तुम्हें इस विवाह के बारे में पता चला तो तुम्हें बहुत दुख हुआ। तुम मुझे यानी कैलाशपति शिव को अपने मन से पति मान चुकी थी। तुमने अपने व्याकुल मन की बात अपनी सहेली को बताई और तुम्हारी सहेली ने सुझाव दिया कि एक घंघोर वन में ले जाकर छुपा देगी और वहां रहकर तुम शिव को प्राप्त करने की साधना करें। इसके बाद तुम्हारे पिता तुम्हें घर में न पाकर बड़े चिंतित हुए और सोचने लगे कि यदि विष्णु जी बारात लेकर आए और तुम घर पर ना मिली तो क्या होगा। तुम्हारी खोज में धरती पाताल एक करवा दिया गया, पर तुम ना मिली। तुम वन में गुफा के भीतर मेरी आराधना में लीन थी। माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया को तुमने रेत से एक शिवलिंग का निर्माण कर मेरी आराधना की, जिससे प्रसन्न होकर मैंने तुम्हारी मनोकामना पूर्ण की। इसके बाद तुमने अपने पिता से कहा, पिताजी, मैंने अपना जीवन का लंबा समय भगवान शिव की तपस्या में बिताया है और शिवजी मेरी तपस्या से प्रसन्न होकर मुझे स्वीकार कर लिया है। अब अब मैं आपके साथ एक ही शर्त पर चलूंगी कि आप मेरा विवाह भगवान शिव के साथ करेंगे। पर्वतराज ने तुम्हारी इच्छा स्वीकार की, तुम्हें घर वापस लेकर गए और विधि विधान के साथ हमारा विवाह करवाया।
भगवान शिव ने इसके बाद माता पार्वती को बताया, हे पार्वती, श्रावण माह की शुक्ल तृतीय को तुमने आराधना की और जो व्रत किया उसी के परिणाम स्वरूप हम दोनों का विवाह संभव हो सका। इस व्रत का महत्व यही है कि व्रत करने वाले को जो भी इंसान पूर्ण निष्ठा से व्रत करता है उस प्रत्येक स्त्री को मैं मनवांछित फल देता हूँ। तो बोलिए भोलेनाथ की जय, पार्वती मैया की जय। कहते हैं कि भगवान शिव ने पार्वती माता को वरदान दिया था कि इस व्रत को जो भी स्त्री पूर्ण श्रद्धा से करेगी उसे अचल सुहाग प्राप्त होगा। और इसी दिन कठिन तपस्या के बाद माँ ने शिवजी को 107 जन्म के बाद 108वें जन्म में प्राप्त किया। इसलिए इस दिन विशेष रूप से जो भी स्त्रियां माता पार्वती को श्रृंगार की वस्तुएं चढ़ा करके माँ पार्वती संग भोलेनाथ की पूजा करके व्रत रखती हैं, पूजन करती हैं, उन्हें उनके पति को लंबी आयु और सुखी जीवन प्राप्त होता है। आज के दिन हरी चूड़ियाँ, हरी साड़ी, सिंदूर समेत सही सुहा, सभी सुहाग की सामग्री पार्वती माता को अर्पित की जाती है और पूजा के बाद अपनी सास या जेठानी को सुहाग का सामान भेंट करके आशीर्वाद लेती हैं। जो लड़कियां हैं मायके से तीज का उत्सव मनाती हैं तो मायके पर ननद भाभियां उन्हें सामान भेजती हैं और नवविवाहितों के लिए तो बेहद खास होता है। सावन में नवविवाहिता ससुराल में नहीं रहती बल्कि अपने मायके चली जाती है और वहीं पर तीज का ये पावन पर्व मनाया जाता है और अपने पति की लंबी उम्र की कामना करती है। हरियाली तीज को श्रृंगार का दिवस मनाया जाता है। बहू बेटियों को नौ नौ प्रकार के मिष्ठान और पकवान बनाकर खिलाए जाते हैं। इसे sindhara भी कहा जाता है और sindhara के दिन जो किशोरी होती है, जो वधुएं होती है, इस पर्व को मनाने के लिए अपने हाथों और पाँव में कलात्मक ढंग से Mehndi लगाती है, सोलह श्रृंगार करती है। हरी साड़ी, हरी चूड़ियों का विशेष महत्व होता है। तीज के गीत गाती है, नाचती है, झूला झूलती है। कई जगह पर पति के साथ झूला झूलने की परंपरा है और जो नई नवेली दुल्हनें होती है अपने ससुराल जाकर या अपने मायके में झूला झूलती है, सखियों से अपने पिया और प्रेम की बातें करती है। जो कुंवारी कन्याएं इस दिन व्रत करती है, बिल्कुल कर सकती है, उन्हें इस व्रत से मनचाहा जीवन साथी मिलता है और Mehndi को सुहाग का प्रतीक माना गया है। इस दिन आप जो भी व्रत भी आप चाहें तो रख सकते हैं और नहीं तो सिर्फ बायना निकाल करके घेवर, जलेबी, मालपुए, पूरी, खीर, हलवा, रायता, सब्जी, पुलाव आदि बना करके त्यौहार सा मना सकते हैं। इस दिन राधा रानी अपने ससुराल से नंदगांव से बरसाने आती है और कहा जाता है कि इस दिन झूलन उत्सव वहाँ पर भी बड़े जोर शोर से होता है और झूले पर बांके बिहारी के मंदिर में ठाकुर जी के साथ श्री राधा रानी के विग्रह को स्थापित कर झूलन उत्सव मनाया जाता है।
दोस्तों, जो लोग भी पूजा करना चाहते हैं उन सबको पहले ही बता चुकी हूँ कि काले रंग की गीली मिट्टी, पीले रंग का कपड़ा, बेलपत्र, जनेऊ, धूप, अगरबत्ती, कपूर, श्रीफल, कलश, अबीर, चंदन आदि चीज़ों से आप जिस प्रकार से भोलेनाथ का अभिषेक करते हैं वैसे कीजिए। पार्वती माता की पंच उपचार पूजा कीजिए और सुहाग सामग्री, सोलह श्रृंगार की सामग्री हो सके तो चढ़ाएं, नहीं तो कम से कम पांच सुहाग सामग्री आपको अवश्य चढ़ानी चाहिए। चूड़ियाँ, अलता, सिंदूर, बिंदी, Mehndi, कंघी, शीशा, काजल, कुमकुम, साड़ी आदि जो भी आप चाहें, सूट आदि वो ले सकते हैं। उमा महेश्वर सायुज्य सिद्धये हरियाली तीज व्रत महम करिष्ये, इस मंत्र को बोल करके आपको पूजन करना शुरू करना चाहिए। पहले शिव जी की पूजन करें, गणेश जी का पूजन करें, इसके बाद माता पार्वती का पूजन कर एक एक करके सुहाग सामग्री चढ़ा दीजिए। बेलपत्र शिव जी को चढ़ाना चाहिए, पीला वस्त्र इस दिन धारण करा सकते हैं। और तीज की कथा जो मैंने सबसे पहले ऊपर सु, सुनाई है वो आपको ज़रूर सुनना चाहिए और औरों को भी सुनाना चाहिए। इसके बाद माता पार्वती को सिंदूर अर्पित करें, थोड़ी Mehndi अर्पित करें और इसी दिन Mehndi से आपको उपाय भी करना चाहिए। सारे उपाय आदि आगे उपाय बताऊंगी, लेकिन ध्यान रखें उपाय करने के बाद आपको आरती करके व्रत का पारण करना चाहिए, प्रसाद ग्रहण करना चाहिए और पति के साथ मिलकर प्रसाद ग्रहण करें, ये बहुत अच्छा है। इस दिन Mehndi आपको अपने पति के और करीब ला सकती है, आपके प्रेमी के करीब ला सकती है। यदि आपके पति या प्रेमी आपसे दूर हो रहे हैं, आपके रिश्ते में प्रेम की कमी महसूस हो रही है, तो Mehndi का ये टोटका आपके जीवन में ज़बरदस्त रंग लेकर के आएगा। इसमें सबसे पहले क्या करना है, अगर आपने अभी तक हाथों में Mehndi नहीं लगाई है तो आज के दिन आपको अपने हाथों में Mehndi लगानी है और उसमें छुपा करके अपने पति का नाम आपको लिखना है। और रात में जब खाना खाने बैठेंगे तो पति के साथ बैठ करके खाना खाना है और चुपके से अपना जूठा भोजन पति के थाली में डाल देंगी। ऐसा आप आज से शुरू करके रोज कीजिए, सात दिन तक कीजिए, आप देखिए कैसा कमाल होता है। और जब आप अकेले में होंगे तो जो Mehndi आपने लगाई है, अपने हस्बैंड का या अपने प्रेमी का नाम लिखा है, मन ही मन उनका नाम 21 बार आपको बोलना है। और फिर देखिए दोस्तों कैसा आपके जीवन में चमत्कार होता है। इसके अलावा एक छोटा सा उपाय और कर सकते हैं। कागज़ ले लीजिए, उस पर अपना, अपने पति या प्रेमी का नाम लिख लीजिए। गीली Mehndi आपके पास है तो गीली Mehndi से जो कोन होता है, कुपी बनी होती है, Mehndi की कोन होती है, उसी से आप कागज़ पर नाम लिख सकते हैं, या फिर कोई पेन से नाम लिख दीजिए। कोई भी ब्लू, ब्लैक से मत लिखिएगा, ब्लू रेड ग्रीन पेन हो उससे लिख दीजिए और उस पर आप सूखा Mehndi पाउडर डाल दीजिए। अब आपको स्क्रीन पर एक यंत्र दिखाई दे रहा होगा, वो आप एक कागज़ पर केसर से या हल्दी से बना लीजिए। इस यंत्र को लिखें, सारे नंबर्स बराबर खाने में लिखें। इसके बाद जो Mehndi वाला कागज़ है, इन दोनों को जोड़कर इन सभी को धो करके एक साथ पानी में बहा देना है।
आप देखेंगे पति पत्नी का आकर्षण और ज़बरदस्त तरीके से बढ़ जाएगा। इसके अलावा पान के पत्ते से भी आप एक उपाय कर सकते हैं। ध्यान रखें, पान का पत्ता आपको छः पान लेने हैं, पांच पान के पत्ते लेने हैं, डंडी वाला पान लेना है, बिना कटा फटा पत्ता हो, ये ध्यान रखना है। छठा पान जो है उसको मीठा पान बनवा लें, जो आप अपने पति को वशीकरण के नाम पर या उनको बस में करने के लिए खिला सकें। यदि आप अपने हस्बैंड या प्रेमी को वश में करना चाहते हैं, अगर वो आपकी बात नहीं मान रहे, किसी पराई स्त्री के वश में हो चुके हैं, तो आपको ये उपाय करना चाहिए। इस प्रयोग का मिसयूज़ ना करें, ध्यान रखें। पान पाँच के पत्ते ले लीजिए, एक मीठा पान, और पान के पत्ते पर मेहंदी से अपने पति का नाम या अपने प्रेमी का नाम भी लिख सकते हैं। अगर आप बहुत साल से लिव इन में और वो छोड़ के जा रहे हैं, या फिर आपके जो प्रेमी हैं वो आठ सात आठ साल से रिलेशन में है पर किसी और के साथ चले गए हैं, तब आपको ये उपाय उपयोग में करना चाहिए। और जिसको वश में करना है उनका नाम लिख दीजिए। फिर सरसों के तेल का दीपक जलाइए और पान के जो एक एक पत्ते हैं, पांच पत्ते आपने रखे हैं, इन सब पांचों पत्ते पर एक एक तुलसी का पत्ता रखना है। अब संडे का दिन हो तो तुलसी पत्ता तोड़ा नहीं जाएगा, तो ऐसे में आप पुराने टूटे हुए तुलसी के पत्ते रख सकते हैं और या फिर मार्केट से खरीद करके ले आइए, लेकिन अपने घर में तुलसी के पौधे से नहीं तोड़ना है। इसके बाद जो मंत्र बता रही हूँ उसका आपको ग्यारह सौ अट्ठासी बार, 1188 बार बोलना है। क्या करना है, कैसे बोलेंगे? का, कमरू देश कामाक्षा देवी तहा बसे इस्माइल, योगी इस्माइल योगी ने दीन्हा बीड़ा पहला बीड़ा, आतो जाति दूजा बीड़ा, दिखावे छाती तीजा बीड़ा, अंग लिपटाए फुरे मंत्र ईश्वरो वाचा, दुहाई गुरु गोरखनाथ की। आप ये मंत्र बोल सकते हैं ग्यारह सौ अट्ठासी बार, और जो लोग नहीं बोल सकते, बड़ा सिंपल हिंदी मंत्र है। बाकी दूसरा मंत्र भी एक बता दे रही हूँ, वो आप बोल सकते हैं। हरे पान हरियाली पान, चिकनी सुपारी श्वेत खैर, दाहिने कर चूना मोही ले पान, हाथ में दे हाथ रस ले, ये पेट में या पेट रस ले, श्री नरसिंह वीर थारी शक्ति मेरी भक्ति, पुरो मंत्र ईश्वर महादेव की वाचा। इस प्रकार से मंत्र जब कंप्लीट होने के बाद जो पान के पत्ते हैं, जो पान के पत्ते हैं मेहंदी के पत्ते के साथ में, मेहंदी के साथ जो आपने रखे हैं नाम लिख करके, वो आपको पानी में बहा देना है, बहते जल में बहा देना है, गंदा पानी ना हो इस बात का ध्यान रखें। और जो पान है बीड़ा, वो अपने पति या प्रेमी को खिला देना है। अगर नहीं है आपके पति या प्रेमी दूर रहते हैं तो आप स्वयं भी खा सकते हैं। अब कुछ माताएं होती है जो अपने बहू बेटों को लेकर के परेशान रहती है, अपनी बेटी जवाई को लेकर के परेशान रहते हैं, तो वो ये उपाय कर सकते हैं। पति पत्नी के जीवन में रोमांस बढ़ाना हो तो साबुत उड़द के अंदर आज मेहंदी की पैकेट, साबुत उड़द ले लीजिए करीब 100 ग्राम और एक 100 ग्राम की Mehndi की पैकेट ले लीजिए। दोनों को आपको मिक्स कर देना है और आटा जैसा बना देना है। आटे की गोली सा बना करके इसको आपको अपने बच्चों के घर की तरफ आपको फेंक देना है। आप देखेंगे रिश्ते में चेंजेस आपको अवश्य नज़र आएगा। इसके अलावा last but not the least एक छोटा सा उपाय और बता देती हूँ। इलायची के द्वारा, इलायची और Mehndi की आपको एक पोटली बनानी है। दो इलायची ले लीजिए, थोड़ी सूखी Mehndi ले लीजिए। अब इलायची को Mehndi के साथ आप थोड़ा सा पानी बनाकर गांठ जैसी बना लीजिए और उसके बाद उसको अपनी कांख में दबा लीजिए, या स्त्रियां जो अपना अंडरगारमेंट है उसके अंदर रख सकती हैं। शरीर का पसीने वाला कोई भी स्थान हो वहाँ पर आपको सात दिन तक इसको लपेट के रखना है। इसके बाद Mehndi के अंदर से आपको वो इलायची निकाल ले लिए। Mehndi को आप बाथरूम में ले जाके फ्लश कर दीजिए या रोड पे फेंक दीजिए और इलायची को पीस करके, धो करके पीस लीजिए और जिसको वश में करना चाहते हैं उसको खिला दीजिए। देखिए आपके पति आपकी बात अवश्य मानने लगेंगे। और या फिर आप चाहें तो अपने पति के जो अंग वस्त्र होते हैं और Mehndi से उसके ऊपर उनका नाम लिख दीजिए, Mehndi से उनके अंग वस्त्र पे नाम लिख दीजिए। इसके बाद आप उसको छुपा करके कहीं घर के किसी कोने में रख दीजिए, वो उनको दोबारा देना नहीं है। बाद में आप देखेंगे अगर वो बिल्कुल बहुत गलत रास्ते चले गए हैं, बिल्कुल ख़राब हो चुके हैं, बिल्कुल किसी पराई स्त्री के पास अपने बीवी बच्चों को छोड़ के जा रहे हैं, तो आप चाहें तो ये अंग वस्त्र उनका लेकर के घर की चौखट के बाहर जला भी सकते हैं और फिर जो राख बचेगी उसको मसल करके पैरों से आपको घर में वापस आ जाना है। दोस्तों, इस उपाय से आपके पति बुरे से बुरे रास्ते पर है तो इस हरियाली तीज पर आप ये छोटा सा उपाय करके आप अपने पति को अपने वश में कर सकते हैं। बाकी प्रेम का महीना है दोस्तों, उपाय तो बहुत दूर की बात है। पति पत्नी आपस में बहुत सारी बातें कीजिए, प्यार से समय एक दूसरे के साथ स्पेंड कीजिए, एक दूसरे की बातों को समझने की कोशिश कीजिए, यही सच्ची तीज होती है। टोने टोटके उपाय तो हम तब करते हैं जब कोई मजबूरी आ जाए। बाकी पति पत्नी में प्रेम बना रहे, इसके लिए जो सबसे पहला उपाय मैंने बताया है कि अपने हाथों में पति का नाम लिखें Mehndi से, और कुछ ना कर सके सिर्फ Mehndi ले लीजिए, हाथों में अपने पति का नाम लिख लीजिए, एक सर्कल बना लीजिए, साथ में अपना नाम लिख लीजिए और फिर उसको देखते रहिए, इक्कीस दिन तक हाथों को देखते रहिए और अपने पति से प्रेम से बातें कीजिए। दोस्तों, आप दोस्त आप दोनों के रिश्ते में अपने आप ही बहुत सारी गर्मी आएगी, बहुत सारा आकर्षण आएगा, बहुत सारी अंडरस्टैंडिंग आएगी और बहुत सारा प्यार आएगा। तो कर लीजिए उपाय दोस्तों। आप सभी को हरियाली तीज की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। आज के लिए इतना ही दोस्तों, खिलखिलाते रहे, मुस्कुराते रहे। Take care friends, love you all. जय माता दी, बम बम भोलेनाथ की जय, पार्वती माता की।